आप अक्सर नया मोबाइल या फिर कैमरा खरीदने से पहले इस बात का खास ध्यान रखते होंगे कि आखिर कैमरा कितने megapixel का है। अधिक megapixel की क्षमता रखने वाला कैमरा अधिक अच्छी और क्लियर फोटोज देता है। यदि कैमरा कम megapixel का होता है तो तस्वीर भी ज़्यादा क्लियर नहीं हो पाती। लेकिन क्या कभी आपने इस बारे में सोचा है कि हमारी आंखें कितनी megapixel की होती हैं? कई लोगों को तो इसके बारे में अधिक जानकारी ही नहीं होगी। दरअसल इंसान का शरीर जितना जटिल होता है उतनी ही आधुनिकता भी उसमें भरी होती है। हमारे शरीर में हर अंग की अपनी अलग खासियत और अलग काम है। मानव शरीर की आंखें भी एक कैमरे की तरह ही होती है। तो आइए जानते हैं कि हमारी आंखों में और क्या-क्या खूबियां हैं। साथ ही ये भी जानेंगे कि इंसान की आंखें आखिरकार कितने megapixel की होती है। अपनी आंखों के जरिए ही हम इस खूबसूरत दुनिया को देख पाते हैं। हम ऐसा भी कह सकते हैं कि हमारी आंख भी किसी digital camera जैसी ही होती है। इंसानी आंखें बहुत ही जटिल और दिलचस्प होती हैं, जिनके जरिए हम सुबह सोकर उठने से लेकर रात को सोने तक न जाने कितनी ही चीजें देखते हैं। अगर कैमरे की क्षमता के हिसाब से हम अपनी आंखों के बारे में बात करें तो ये हमें 576 megapixel तक का दृश्य दिखाती है। इसका मतलब ये है कि हम अपनी आंखों से एक बार में 576 megapixel के क्षेत्र को देख सकते हैं। हालांकि हमारा दिमाग इसे एक साथ प्रोसेस नहीं कर पाता, लेकिन खास बात यह है कि हमें दिखने वाले दृश्य का केवल कुछ हिस्सा ही एकदम साफ यानी कि हाई डेफिनेशन में दिखाई देता है। आंखों को अलग-अलग फोकस करने पर हमें पूरा दृश्य साफ दिखने लगता है। हमारी आंखों की ये क्षमता पूरे जीवन समान नहीं रहती। उम्र ढलने के साथ हमारे देखने की क्षमता पर भी प्रभाव पड़ता है। ऐसा नहीं है कि अगर कोई एक युवक किसी दृश्य को स्पष्ट और साफ देख पा रहा है तो एक बुजुर्ग को भी वह बिल्कुल साफ-साफ ही नजर आएगा। जिस तरह शरीर के बाकी अंग उम्र बढ़ने के साथ-साथ कमजोर हो जाते हैं, उसी तरह बढ़ती उम्र के साथ आंखों का रेटिना भी कमजोर होने लगता है। यही कारण है कि बुजुर्गों की नजर कमजोर हो जाती है और देखने में परेशानी होती है। यदि dslr कैमरे या फिर मोबाइल के कैमरे की बात की जाए तो dslr कैमरे में 400 megapixel तक की तस्वीर खींचने की क्षमता होती है। वहीं मोबाइल में 48, 60 या फिर इससे भी ज्यादा megapixel के कैमरे बनाए जाते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह की इंटरेस्टिंग जानकारियों के लिए हमारे चैनल डी हब को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही फेसबुक पेज को भी लाइक करें। धन्यवाद।